सुबह जो अर्धमंजे बर्तन छोड़कर चली गई थी, फिर वापस नहीं लौटी। सुबह जो वो बर्तन आधे मांज कर छोड़ कर गई थी बीच में, वो मांजने भी वो दोबारा नहीं आई, वो लौट कर ही नहीं आई। पड़ोस के घर की सुखदा भी उसी मोहल्ले की है। पड़ोस के घर में एक दूसरी मेहरी सुखदा काम करती है, जो टुनी की माँ के मोहल्ले की है। माँ ने उसे भेजा था, पर टुनी की माँ ने कहलवा दिया कि अब वह काम नहीं करेगी। माँ ने उस सुखदा को भी टुनी के घर भेजा था, लेकिन टुनी की माँ ने कह दिया कि अब वह तुलतुल के यहाँ काम नहीं करेगी। फिर तुल्ली तुलतुल सोचती है, इसका मतलब टुनी की माँ का पापा से पूछने जाना एक बहाना था कि ये एक बहाना बनाकर हमारे घर से गई थी कि मैं टुनी के पापा से पूछने जा रही हूँ। सब बकवास था। वह स्कूल के डर से भाग गई, वह स्कूल जाने के डर से भाग गई। ताजुब है, कितनी बेवकूफ़ है वह। तुलतुल मन ही मन सोचती है, मुझे बहुत हैरानी है कि टुनी की माँ कितनी बेवकूफ़ है जो अपनी बच्चे को नहीं पढ़ा रही है। घर के जो बड़े लोग हैं उनमें से कोई भी टुनी की माँ को दोष नहीं दे रहा। और मेरे घर में देखो जितने भी बड़े लोग हैं उनमें से कोई भी ये नहीं कह रहा कि टुनी की माँ की गलती है। सभी तुलतुल की बेवकूफ़ी की बातें कर रहे हैं और सब कह रहे हैं कि तुलतुल बेवकूफ़ है। और ये लोग सभी पढ़े लिखे हैं और ये सभी लोग अपने आप को पढ़ा लिखा मानते हैं। ये तो जानते हैं कि बाल वर्ष में क्या-क्या करना चाहिए। रोज़ जो अखबार पढ़ते हैं, ये मेरे घर में जितने भी बड़े लोग हैं रोज़ अखबार पढ़ते हैं और उनको तो पता है कि बाल वर्ष में क्या-क्या करना चाहिए, किस तरह बच्चों का ख्याल रखना चाहिए। फिर वे मुझे बेवकूफ़ क्यों कह रहे हैं? असल में बड़ों को समझ ही नहीं, समझा ही नहीं जा सकता। फिर तुलतुल अपने मन ही मन सोचती है कि बड़ों को तो समझा ही नहीं जा सकता। बड़े लोग कभी कुछ बोलते हैं तो कभी कुछ बोलते हैं। बड़े लोगों की बातें ही अजीब होती हैं, जो एक व्यक्ति के लिए दूसरी होती है और दूसरे व्यक्ति के लिए अलग तरह की होती है। उनके सभी काम बड़े उल्टे किस्म के होते हैं, उनके सभी काम उल्टे होते हैं। क्यों? वे टुनी को तो भेज, स्कूल जाने के पक्ष में नहीं, भेजने के पक्ष में नहीं है, लेकिन तुलतुल को डांट पड़ती है अगर वो स्कूल नहीं जाती तो। तुलतुल को ये बात समझ नहीं आ रही। इस बार की तो बात है, तुलतुल जलपाईगुड़ी में नाना जी के घर गई थी।
अब देखिए, तुलतुल अपने नाना जी के घर गई थी, उस बात को याद कर रही है, जलपाईगुड़ी आसाम में है। नाना जी ने तुलतुल को दया के सागर, विद्यासागर पुस्तक खरीद कर दी थी। नाना जी ने तुलतुल को पढ़ने के लिए विद्यासागर जी की पुस्तक दया के सागर खरीद कर दी थी कि वो उससे, उसे पढ़े और उससे शिक्षा ग्रहण करे। उस समय वे क्या बोलते थे कि विद्यासागर जी ने क्या क्या कहा है। महान व्यक्तियों की जीवनी पढ़ तुलतुल। नाना जी उस समय तुलतुल को कहते थे कि तुलतुल तुम्हें महान व्यक्तियों की जीवनी पढ़नी चाहिए ताकि उनके जीवन से कुछ शिक्षा ग्रहण कर सको, अच्छी अच्छी बातें सीख सको। इसलिए जब तुलतुल अपने नाना जी के घर गई थी तो उसके नाना जी ने उसे विद्यासागर जी की पुस्तक दया के सागर, विद्यासागर पुस्तक खरीद कर दी थी। ऐसे किताबें पढ़ना और उनके आदर्शों पर चलना, और तुम्हें इसी तरह की किताबें पढ़नी चाहिए और उनके आदर्शों पर चलना चाहिए, उनके अच्छे गुणों को अपनाना चाहिए। ये बात नाना जी ने मुझे कही थी जब मैं उनके पास रहने गई थी।